Hello friends, welcome to my channel Truth of Share Market. So discuss कर लेते हैं Nifty Banknifty के, के लेवल फॉर 5 October 2023। देखो कल हमारा डिस्कशन था, कल अगर आपने देखा होगा तो कि, अ, 43,900 तक मार्केट गया है, इवन 870 तक गया है, ठीक है। तो काफ़ी अच्छा मूवमेंट हुआ है इन पीई डायरेक्शन, पुट डायरेक्शन में काफ़ी अच्छा मूवमेंट हुआ है क्योंकि डेटा बिल्ड हुआ था, है ना। आज भी डेटा बिल्ड हुआ है और कल इंपॉर्टेंट लेवल टूटने वाला है, ठीक है। So be ready for that. Strategy क्या यूज़ करनी है वो चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। पहले बात कर लेते हैं। First of all this video is only for education purpose. यहाँ मेरा Telegram link and WhatsApp number है, प्लीज़ ज्वाइन कर लें। स्टार्ट करते हैं विद बिग प्लेयर डेटा। देखो बिग प्लेयर डेटा में क्या है, देखो 4000 करोड़ की इन्होंने सेलिंग की है, ये कंटिन्यूसली सेल कर रहे हैं। डीआईएस ने कैश मार्केट में बाइंग की है, अ, 1700 करोड़ की। इंडेक्स फ्यूचर देखें तो यहाँ पर छोटी सी सेलिंग है। इन तीनों चीज़ों का कोई लेना देना नहीं है। कल के लिए हमें क्या, अ, चीज़ें देखनी है। इंडेक्स ऑप्शन की बात करें तो 40,000 करोड़ की सेलिंग है, बट ये 40,000 करोड़ की सेलिंग का मतलब मार्केट साइड में रहेगा। बट यहाँ जो निकल के आ रहा है उसमें देखना कि Nifty में अगर आप देखेंगे 26,000 करोड़ की बाइंग है, एंड that is कि Nifty में जो ऑप्शन है, अगर कल एक्सपायरी Nifty की है तो ये ऑप्शन जो बाय करके गए और मार्केट अगर साइड में होगा तो ये thirty two forty percent decay हो जाएगा, समझ रहे हैं। तो काफ़ी ज़्यादा डिके हो जाएगा, मतलब ये काफ़ी 30% का लॉस बड़ा प्लेयर नहीं ले सकता, यानी 26,000 का जो कैपिटल है वो 15,000 करोड़ का कैपिटल बचेगा, 9,000 करोड़ 10,000 करोड़ का लॉस। तो आप खुद सोच के चलो कि यार क्या ये ले सकते हैं, नहीं ले सकते। तो क्या होगा, Nifty में एक मूवमेंट होगा, बट इन्होंने इसे हेज कर रखा है। किससे हेज कर रखा है, Banknifty। देखो Banknifty में क्या है, आज एक्सपायरी हुई है तो एक बड़ा प्रीमियम अगली एक्सपायरी के लिए होगा। यानी अगर एटीएम की बात करूं, कॉल पुट की बात करें तो ये करीब साढ़े तीन सौ, चार सौ, चार सौ, यानी दोनों सीईपी देखें तो 700 के अराउंड होगा। अब मान लो मार्केट एक डेढ़ परसेंट मूवमेंट भी कर जाता है तो एक क्या हो जाएगा, एक 600 हो जाएगा और दूसरा, अ, 150 बच जाएगा, यानी 50 पॉइंट का ही लॉस होगा, समझ रहे हैं। और यहाँ पर इन्होंने Nifty में बाय कर रखा है। Nifty अगर 1% मूव कर जाता है तो जो 20-20 की प्रीमियम है वो हो जाएगी आपकी 80 या, अ, 120, यानी यहाँ पर ये कमा लेंगे दुगना या तिगना, ठीक है। और ज-, यहाँ नि-, Banknifty में कितना लॉस देंगे, 5% 10%। तो यहाँ अगर आप देखेंगे तो समझ के चलो कि यार अगर मैं बायर हूँ, ठीक है, तो मुझे Nifty में ट्रेड करना है, और अगर मैं सेलर हूँ कि मुझे तो सेल ही करना है, है ना, तो फिर मुझे Banknifty में सेलिंग करनी है, ठीक है। तो इस वे में थोड़ा सा प्लानिंग करके चलना। साथ में एक और चीज़ है कि मिड कैप Nifty में भी कल एक मूवमेंट आपको देखने को मिलेगा एंड यहाँ पर भी स्ट्रॉन्ग आपको मूवमेंट मिलेगा, ठीक है। तो अगर मैं बायर हूँ तो मिड कैप Nifty एंड Nifty ये दो चीज़ें मेरे लिए हैं, और अगर मैं सेलर हूँ कि मुझे सेल ही करना है, ऑप्शन, अ, आयरन फ्लाई या कोई सा भी मेथड यूज़ करना है, तो मैं Banknifty और फिर Nifty की साइड जाऊँगा, ठीक है। सो, अ, अब बात कर लेते हैं कि चार्ट क्या कह रहा है और Option Chain क्या कह रही है, ठीक है। तो यहाँ से चीज़ें क्लियर है कि मूवमेंट तो होगा Nifty में। एंड अब Nifty 50 के चार्ट की बात कर लेते हैं। देखो चार्ट में क्या है, एक कर्व पैटर्न है। जैसे ही Nifty आपका उन्नीस चार सौ अस्सी के ऊपर जाता है तो ये बुलिश हो जाएगा for the target of nineteen five fifty and nineteen six sixty. नीचे अगर ये ब्रेक करता है तो नाइनटीन थ्री थर्टी जहां आज गया था, फोर ट्वेंटी ब्रेक होगा तो ये आपको देखने को मिलेगा, और सेकंड आपको नाइनटीन टू हंड्रेड, ठीक है। अब क्या ये लेवल टूटेंगे? ऑलमोस्ट मुझे जो लग रहा है वो यही लग रहा है कि यहाँ ही ओपन कराएंगे एंड, uh, आपका फिर ये पर्टिकुलर लेवल तोड़ेंगे और फिर उसे उसी डायरेक्शन में लेके जाएंगे, ठीक है। अब एक और चीज़ याद रखना, देखो ये ब्रेकआउट जो फेक ब्रेकआउट होते हैं वो कल हो सकते हैं, यानी ये ऊपर वाले लेवल तोड़ें, सब बुलिश हो जाएं और फिर ये बेयरिश हो जाए, या फिर ये भी हो सकता है ये पहले नीचे वाले लेवल तोड़ें और फिर सब बेयरिश हो जाएं तब ये बुलिश हो जाएं, ठीक है। क्योंकि, अ, एक्सपायरी में मूवमेंट, बड़े मूवमेंट कब होते हैं, जब कोई फंसता है, मतलब ऑप्शन राइटर जब फंसते हैं तब एक बड़े मूवमेंट होता है। मान लो इन्होंने, अ, चार सौ ये तोड़ दिया और तीन सौ अस्सी पे लिया, ठीक है, और तीन सौ अस्सी पे आते क्या होगा, चार सौ पे कॉल राइटर आके बैठ जाएगा, ठीक है। एंड, अ, फिर क्या करेंगे, ऊपर लेकर आएंगे तो कॉल राइटर जब निकलेगा तब ये एक बड़ा मूवमेंट ट्रिगर करता है। तो इसमें मैं थोड़ा सा ध्यान रखना, अगर इस टाइप के कोई ब्रेकआउट आपको मिले तो उनको आइडेंटिफाई एटलीस्ट कर लेना, ठीक है। बात कर लेते हैं Banknifty के चार्ट की। Banknifty ने क्या किया, देखो Banknifty ने फर्स्ट कैंडल में नो डाउट मूवमेंट दिया, उसके बाद पूरा साइडवे हो गया, ठीक है। तियालीस हज़ार नौ सौ से चार सौ यानी आठ सौ पचास से लेके चौवालीस हज़ार सत्तावन, इससे ज़्यादा मूवमेंट नहीं हुआ, यानी ये टोटल मिला के देख लें तो दो सौ पॉइंट का मूवमेंट भी नहीं है, और दो सौ भी छोड़ो, यानी ये इतना भी नहीं गया था, ये भी लास्ट में गया था। तियालीस नौ सौ से चौवालीस हज़ार, इसके बीच में ये पूरा दिन घूमता रहा है, है ना। तो अभी क्या है, अगर ऊपर का लेवल टूटता है सत्तावन तो फिर आप चौवालीस दो सौ और चौवालीस चार सौ अड़तीस ये लेवल आपको देखने को मिलेंगे। नीचे का लेवल टूटता है तियालीस आठ सौ इक्यावन तो आपको तियालीस छः सौ छिहत्तर और फिर तियालीस चार सौ तक के लेवल इजीली देखने को मिलेंगे। तो लेवल क्लियर रखना। अब, अ, इसके बाद हम बात कर लेते हैं कल क्या स्ट्रेटजी हम यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो Nifty की बात करें, Nifty की एक्सपायरी और Nifty में है बड़े मूवमेंट के हमें एक्सपेक्टेशन। तो यहाँ देखें चार सौ छत्तीस पे Nifty बंद हुआ है। अगर चार सौ छत्तीस के बाद मैं सी पी देखूँ, ठीक है, साढ़े चार सौ का सी सैंतालीस रुपये का है और, अ, चार सौ का पी आपका इकतीस रुपये का, ठीक है, यानी दोनों मिला के सत्तर पिचहत्तर रुपये के राउंड है। कल अगर ये, अ, यहीं ओपन होता है तो ये पिचहत्तर में से आपका बचेगा अराउंड ये पचास रुपये या साठ रुपये पे मिलेंगे, ठीक है। तो पचास साठ रुपये पे मिलेंगे, यानी अगर चार सौ टूटता है तो हमारा पहला लेवल है तीन सौ बीस एंड सेकेंड लेवल है टू हंड्रेड। तो पहले लेवल तक जाता है तो ये जो चार सौ पी की वैल्यूज होगी वो अस्सी रुपये होगी, ठीक है। यानी पचास साठ रुपये लगाएंगे तो पहला ही हमारा टारगेट अस्सी रुपये होगा। एंड उसके बाद अगर टू हंड्रेड चला गया तो फिर तो मज़े ही है ना, फिर ये इसकी वैल्यूज कितनी होगी टू हंड्रेड रुपीज़। तो थोड़ा सा इन चीज़ों को समझ के चलना कि अगर हम यहाँ पर सी ई पी दोनों ही बाय कर लेते हैं पचास रुपये पे तो काफ़ी अच्छा मूवमेंट होगा, और बड़ा गैप अप गैप डाउन हो गया तब थोड़ा अवॉइड करना, क्योंकि वो ऑलरेडी उनको प्रॉफिट मिल चुका है ना, तो फिर वो मार्केट को साइड में रखेंगे। बट दो दिन से क्या हो रहा है, पहली कैंडल में ही मूवमेंट करा लेना। परसों भी आपने देखा होगा पहली कैंडल में मूवमेंट हो गया, कल भी आपने देखा होगा पहली कैंडल में मूवमेंट हो गया, है ना। तो अगर साइड में ओपन होता है तो बहुत जल्दी आपको ट्रेड इनिशिएट करनी होगी और बहुत जल्दी एग्जिट भी करनी होगी, यानी फिफ्टीन मिनट कंप्लीट होते एग्जिट भी करनी होगी, ठीक है। तो इस चीज़ को थोड़ा सा ध्यान रखना। वैसे अगर हम बात कर लें राइटर्स कहाँ बैठे हैं, तो राइटर्स काफ़ी स्ट्रॉन्गली बैठे हैं, यानी अगर हम बात करें चार सौ पे काफ़ी स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है, जबकि मार्केट उसके ऊपर क्लोज हुआ है। एंड चार सौ पचास पे भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है। देन पाँच सौ पे काफ़ी एक करोड़ सत्तावन लाख, ठीक है। तो ये ऊपर की साइड काफ़ी स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है। एंड सपोर्ट अगर हम देखें तो सपोर्ट डायरेक्टली जो है थ्री फिफ्टी पर एक सपोर्ट है, उसके बाद टू फिफ्टी, तो भैया सपोर्ट भी नहीं है, है ना। सपोर्ट भी थ्री हंड्रेड के बाद टू फिफ्टी, यानी सपोर्ट भी स्ट्रॉन्ग है। और स्ट्रॉन्ग सपोर्ट स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस क्या इंडिकेट कर रहा है, देखो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस ये इंडिकेट करते हैं एक्सपायरी के दिन कि यार ये ब्रेक हुए तो काफ़ी, ये जब एग्जिट करते हैं ना तो मूवमेंट काफ़ी स्ट्रॉन्ग होते हैं, ठीक है। तो इस चीज़ को थोड़ा सा याद रखना। गैप अप गैप डाउन की पॉसिबिलिटीज़, यहाँ से राइटर्स निकले in the money, put writer निकला, in the money call writer बैठा है, मतलब छोटा मोटा गैप डाउन पॉसिबल है ना। अब बात कर लेते हैं Banknifty की। Banknifty में अगर लेवल कौन से इंपॉर्टेंट रहेंगे तो forty three thousand nine sixty, nine sixty यानी फोर्टी फोर थाउजेंड के राउंड क्लोजिंग हुई है। नेक्स्ट एक्सपायरी की बात करें तो चौदह लाख यहाँ बैठे हैं, सत्रह लाख यहाँ रेजिस्टेंस बिल्ड है, तो रेजिस्टेंस स्ट्रॉन्ग है एज कंपेयर टू सपोर्ट। ये अगर टूटता है तो आपको पहला लेवल ही तियालीस पाँच सौ दिख रहा है, ठीक है। एंड ये अगर टूटेगा तो फिर तियालीस हज़ार, तो काफ़ी स्पेस है नीचे जाने की। अब देखो जो मैं बात बता रहा था वहाँ पर इन्होंने एटीएम बाय सेल किया हो, यहाँ देखो थ्री फिफ्टी एंड टू फिफ्टी, मतलब हो गया टू टोटल मिला के सिक्स हंड्रेड, सिक्स हंड्रेड का एटीएम सेल किया। अगर ये यहाँ पर भी चला जाएगा यानी hundred, two hundred, three hundred, four hundred point नीचे, तो क्या हो जाएगा, तो भी Three hundred and three ninety and two hundred, ठीक है। यानी फोर हंड्रेड नीचे होगा तो ये फोर हंड्रेड ऊपर वाली प्राइस देख लेते हैं, तो भी इनको क्या सेलिंग में लॉस नहीं हो रहा। ये, आ, कितना फोर हंड्रेड टू हंड्रेड मतलब वही सिक्स हंड्रेड के राउंड। तो Banknifty में सेल कर रखा है तो मूवमेंट होगा तो उसमें इतना लॉस नहीं होगा, लॉस तो होगा छोटा मोटा होगा, बट Nifty में बाय कर रखा है मतलब मूवमेंट होगा तो वहाँ हंड्रेड परसेंट का बेनिफिट होगा, टू हंड्रेड परसेंट का बेनिफिट होगा, ठीक है। तो इस वे में इनकी प्लानिंग है, आप भी उस वे में ही लेके चलें, ठीक है। बट हाँ, थोड़ी चीज़ें ध्यान रखना कि हम यहाँ क्या बाय कर रहे हैं, क्या क्या सेल कर रहे हैं ना। तो Banknifty में अगर आप ट्रेड करते हैं तो Banknifty में अगर हम देखें रेजिस्टेंस, देखो रेजिस्टेंस और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट लेवल है। ये अगर नीचे ब्रेकडाउन दिया तो फिर आपको पाँच सौ पॉइंट नीचे, और ऊपर अगर ब्रेकडाउन दिया तो चार सौ पाँच सौ पॉइंट ऊपर की जर्नी ट्रेवल कर सकता है कल, ऊपर भी नीचे भी, ठीक है। तो थोड़ा इन चीज़ों का ध्यान रखना। आई होप चीज़ें क्लियर होंगी। कहाँ कॉल एंड पुट बाय कर सकते हैं, तियालीस पाँच सौ पे आप कॉल अटेम्प्ट कर सकते हैं और चौवालीस साढ़े चार सौ पे आप पुट अटेम्प्ट कर सकते हैं, ठीक है। ये दो लेवल हैं जहाँ हम कॉल एंड पुट ट्राई कर सकते हैं। आई होप चीज़ें क्लियर होंगी। क्लियर हैं तो please like and comment. Thank you.